कुछ दिर बेटिये, कुछ दिर इस्मर्ण करें, हमारे यहां तो यहां तक कहा गया है कि किसी मुर्दे को अगर जलाया भी जाता है, तो कपाल किरिया तक रुखना पड़ता है, कि थोड़ा रुकिये, कोई पीछे से आकर कुछ करना जा, दीप जनाने, थोड़ी दिर रुकि और दीब का भी निया में मारा दीब का भी निया में दीए में जो फूल बत्ती लगती है गोल बत्ती लगती है गोल वाली ये बत्ती हमेसा कोई विश्णु बगवान की पूजन कर रहे हो शिवजी की पूजन कर रहे हो कोई अन्य देवता का अगर अगर अपस्मर्ण कर रहे तो गोल बत्ती लगा लंबी बत्ती लंबी वाली जो बत्ती होती है लच्मी की पूजन में देवी पूजन में जितनी भी माताओं की आप पूजन करोगे जितनी भी देवियों का आप इसमरन करोगे उसमें लंबी बत्ती का प्रमान पित्रों की पूजन में लंबी बत्ती का लगाएंगे तो घर में लच्छमी नहीं टिकेगी कई लोग करते हैं कि परिंडे के पास मटके के पास में पानी के स्तुरोथ के पास में जहां जल भरते हैं हंडा रखते हैं तंकी रखते हैं वहाँ पर मटके के पास बत्ति लगाओ दिया लगाओ पितर संत रहेंगे तो पितरों को संत करो मना नहीं है पर दिया लगाने का निया में कि पितरों को अगर आप दिया लगा रही हो मटके के पास परिंडे के पास या अमवस्या के दिन पितरों के लिए अगर दीप लगा तो गोल बत्ति अगर लगाओगी तो कारे कभी सफल नहीं होगा धन आएगा जाएगा ठीकेगा नहीं इसलिए पित्रों के लिए अगर दिया लगाना है उर्वजों के लिए दिया लगाना है पित्रों के लिए अगर दीप लगाना है तो लंबी बत्ति लगाए लंबी बत्त मारत लंबी बत्ती का प्रमान हमरे यह सास्त कर गोल बत्ती का प्रमान और सुन्दर चरित्र कहा यदी आपके जीवन में बहुत जादा लच्छनी से तकलीप है कश्ट बहुत जादा है या इसलिए सायद कहा जाता है कि भगवान को सर्वस्रेष्ट कौन सा चंदन अच्छा लगता है आपको पहले भी कथा में का आगरा की कथा अगर किसने सुनी होगी तो उसमें बर्णन किया भगवान को सर्वस्रेष्ट चंदन कौन सा भगवान को सर्वस्रेष्ट चंदन कौन सा प्रिय है वो कौन सा चंदन है जो भगवान विष्णू को लगाएं राम को लगाएं कृष्ण को लगाएं वो कौन सा चंदन है जो श्री हरी को लगाया जाए तो जीते जी भगवान विष्णू एक बार गले लगाते हैं उसको करते हरी चंदन कौन सा चंदन है हरी चंदन हरी चंदन बजार में नहीं मिलेगा हरी चंदन आपको बनना पड़ेगा काईसे बनना है तुलसी जब सूख जाए उसकी जड़ को निकाल लिया जाए वो जड़ को पानी में धो लिया जाए धोने के बाद उसको सिल्वटे पर पत्थर पर घिसा जाए और घिस कर उसमें थोड़ा सा कुंकू रोली डाल कर तैयार करकर जो भगवान विश्णू के मस्तथ पर कृष्ण राम के मस्तथ पर लगा देते हैं और उसकी एक बिंदी अपने हिर्दय पर लगा लेते हैं जीते जी भगवान ऑपर उसको गले लगाते ही हैं हरीय महापुरान में रुद्रचंदन का भव है शुव महापुरान में रुद्रचंदन का प्रमान दिया जाता है अयरे आपने लिंग पुरान पढ़िए हो développा तो उसका पांचमाई पढ़ियेगा महा उसका पुमार्य drafting पडियाएगा जिसमें रुद्रचंदन का प्रमान है रुद्रचंदन कैसा रुद्रचंदन का प्रमान कैसा तो महराज कहा चंदन घिसकर पीला चंदन घिसकर उस चंदन को तीन मुखी रुद्राक्षे पर लपेट लिया जाता तीन मुखी रुद्राक्षे पर उस चंदन को लपेटा जाता लपेटोगे उसके बाद उसको इससा गोल करोगे तो एकदम चिकना हो जाए एकदम चिकना ठीक है एकदम और उस चंदन को आप शिवरात्री के दिन और कोई से भी महिने की शिवरात्री किसी भी महिने की हो सब थल्दाई होती है अगर आप पंचांग में देखेंगे तो शिवरात्री लिखी हुए आती है हर महिने पर शिवरात्री पढ़ती है किसी भी महिने की शिवरात्री पर उसका गोला बनाया है वो चंदन अच्छा मोटा मोटा कर लेना अच्छा बढ़िया एसा नहीं थोड़ा बहुती लगा पूरा रुद्राच दिखना नहीं चाहिए पूरा लपेट कर उसको शंकर के शिवलिंग पर लिजा कर रख दीजिए और फिर धीरे धीरे शंकर भगवा करीए यह कहलता है रुद्रचंदन इस चंदन के अभिशेख से महराज जो काम नहीं होता आप करकर उसका और को प्राप्ट कर सकते हो सिद्ध कर सकते रुद्रचंदन हरी चंदन रुद्र चंदन ये वो चंदन है जो जीवन का सुख प्रदान करने वाले हर्टत्व देने मंगल है राहू है के तु है दशा बिकार चल रही है लच्मी नहीं आ रही कष्ट बहुत है फिक्रिया नहीं चल रही कहीं मत जाओ मेरे शिव की शरण में जाकर एक बार शिव महा पुराण को पूरी सुनो शास्त्र के हटकर कुछ नहीं बोलेंगे जो शास्त्र संबत है इसकंद पुराण में विश्नु पुराण में नरवदा पुराण में लिंग पुराण में शिव महा पुराण में भविश्य पुराण म विश्वास रखो संकर पर तो किसी को यह रुपिया देने की जरुवत नहीं पड़ेगी भजन करो विश्वास संकर पर रखना जनम मरन और परन वो देगा सुख वो देगा सम्रद्धी वो देगा जिसके घर में बहु रिद्धि सिद्धी हो जिसके घर में अमोद और प्रमो कि हो जिसके घर में लचमी देने वाली लचमी पयल पत्र के पेड़ के नीचे ज्जाडू लगाती हो जो समयम सरसथी को स्वरप्रदान करता है पुरीं कर ouais अजब सब कुछ उसके पास में है कुबर का खजयना वो चोर को दे देता है सर्वस्वता उसके पास तो आपकी दवड़ डोलते क्यों हो क्यों डोलो उस पर विश्वास रखो वो शंभू वो शंकर वो तरकाल दरशी वो केलाशी वो अविनाशी सुख देगा आनन देगा पाने का तरीका केवल उसको रिज्वाओ जो मंदिर आप से दूर हो जिस मंदिर में कोई नहीं जाता है जिस मंदिर में कोई दिया तक नहीं लगाता उस मंदिर में तुम जा और उस मंदिर में एक दिन जाकर प्रकाश करकर आना एक बार दिया जला कर आना मंदिर की सफाई कर आना संकर जी पे जल चड़ा कर उनको इसनान करा कर कोई पत्ती पेड़ पोधे की पास में तोड़के चड़ाया ना दो चार बार करकर देखना कितना सांती कितना धीरज कितना अनंद कितनी समर्धी कितनी लच्छ मी मिलती है तुम करोगे तुमारा पेट भराएगा हम करेंगे हमारा पेट भराएगा सgencyं करिए तो ब्रह्म मोग के देवता ब्रहमा है बेकुंत के देवता भगवान विश्णु है और मर्तिव लोग का अगर कोई देव है तो वो महाँ देव है केवल शंक है केवल शिवल मर्तिव लोग का दे अब एक विचार करो तुम्हारे घर में अगर थोड़ी सी तकलिफ आई तो सबसे पहले अमेरिका में लड़का रे रहा वो आएगा क्या उना में बच्चे रे रहा है वो आएगे क्या इन दोर में बेटी रे रही वो आएगी क्या और जैन में कोई रे रहा है वो आएगा क्या सबसे पहले वो आएगा जो तुम्हारे घर के पास होगा या घर के करीब में होगा बि पुकार किसको रहे हो ब्रह्म लोक में पुकार किसको रहे हो बेकुंध लोक में पुकार किसको रहे हो इंद्र लोक में और जो घर के घर में रह रहा है जो तुम्हारे पास में रहा है जो मृत्यू लोक में रह रहा है उसको तो बुलाई दी रहा है कि कई लोग करते हैं कई लोगों की यादा थे पडोसन को तो खुब चाही पिलाएंगे पडोसन की काकी के तो दोस्तों अगर आपको ये मेरा वीडियो ये अच्छा लगा हो गुरु जी ने जो बताया है वैसा ही आप लोग भी करिए आपके भी घर में सुख सम्रधी आए और सभी का दिन खुसहाल बीते श्री शिवाय नमस्तु प्लीज चैनल को लाइक करें शेयर करें और जरूर करें श्री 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 झाल झाल